हलो दोस्तों नमस्ते कुड मॉर्निंग जैश रीराम वेलकम बैक टू माइ चैनल कैसे हैं आप सभी लोग आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो दोस्तों अभी मॉर्निंग के हो रहे थे पौने आठ तो आज ना हावा बहुत तेज चल रहे थी तो मैंने ग क्योंकि यह लास्ट वीडियो है यहां का बाहर का बाहर का बहुत अच्छा आ रहा था और सबसे अच्छा मुझे लगता है यहां का यह जो च्छत पे जो फ्लैग उड़ रहा है ना स्रीराम जी का वह मुझे बहुत अच्छा लगता है जब भी मैं अपने रूम के गेट ख प्लैग उड़ता है और सूरुदेव उदय होते हैं जो नीम का पेड़ खड़ा है वो इसके बीचा बीच में तो सच बता रहे हैं इतना अच्छा लगता है बहुत जादा तो इधर ग्यान भी लिए थी नमकीन का पैकट तो बोल रही थी कि मम्मा इसको खोल दू खाना है तो बरतन उनकी भगवान जी के दूल लाई थी तो मैं परसाथ कर रही थी बगवान जी को मैंने अच्छे से पहले यस से पहुंच दिया था ahorग मैंने उनको नहला Illinois था क्योंकि ऐसे पहुंच के उनको कपड़े नहीं पैना दिये था क्योंकि कल उनको पैक करना आप दोने लोगों को लग रहा है और मैं जा है यहां से फिल हो रहाए है कही भी रहुत ही है अपनी याद ऐसे बशने लगति एंट लगा दिया थो उसके बाद में सिंदर का तिलग लगा लिए थी अंगल उसके अब मैं परसाद खिलाओंगी पहले मैं परसाद अपने हाथ से खिलाती हूं उसके बाद मैं उनको प्लेट से खिलाती हूं एक एक करके मैं परसाद खिलाती हूं सभी लोगों को ऐसी नहीं की डारेक्ट रख दिया तो अब मैं ये प्लेट लेकर उनको खिला रही हूं उसके पाने बादवाद यह पानी में अपनी हाथ से पिलाओंगी चमच नहीं मेरे पास. मैं भूल की उस मिन गई थी उपना पहलों, और नो बिमना को ढ़ाओं. गार अक नहीं तो फूल यहाँ जाइक शोपना कि पैसी पानी पिलाने पढ़ा पूली है. पहले क्या था कि सिर्फ मंगलवार और सनवार को ही हनुमान चालिसा पढ़ती थी अब मैं रोजाना पढ़ती हूं पर मंगलवार के दिन में साथ बार पढ़ती हूं पाद बाकी के दिन में एक एक बार पढ़ लेती हूं बस जितना कर लो पूजा बजन बस वही है वही साथ म मेरा मन है ना यह पूजा पार्ट में जादी कुछ खिचने लगा है ऐसा लगता है बस पूजा करते हैं तो अलगते हैं बस बैठी रहे हैं यहां पे बहुत सुकुन सा मिलता है कि वाद वाकी तो दिन बर की भाग दोर रहती ही है तो इधर मैं हनुमान चालीसा का जाब कर रह भी और आप लोगी like कमेंट करती है नहीं है प्लीज कर दिया कररो आपका एक like ने लिए काफी मायने रखता है आप लोग कभी भी नहीं करते हो like video देख लेती हो काफी लोग देख लेते हो like कभी नहीं करते हो मुझे भूल याद है बस मैं किताब लेके बैठ जाती हूं इधर मैं आई थी मॉल में यह इसाम का वीडियो है आटा खतम हो गया पता एंड टाइम पे दो दिन बचे आटा खतम हो गया तो मैंने क्या करूं दो किलोग का ले ले रहे हैं तो दो किलोग का मिल नहीं रहा तो य चाहत पांच पैकले इधर मुझे आईस्कीम खाने कमन था तो मैं आईस्कीम लेने आगी थी तो मुझे यह वाली इस्टोवेरी वाली बहुत अच्छी लगती है सच वतार बहुत ज्यादा अच्छी लगती है यह वाली बात बाकि मैं कोई फ्लेवर कभी नहीं लेती जल्दी मतलब मैल्ट नहीं हो पाती है मैल्ट थो बहुत होई जाते हैं जब तुझा विडियो में बने रही है तो अब यह आगी हूँ बाहर और आफ मौसम बहुत अच्छा हो रखा है हो सकता है कि बारीस हो जाए कि भी बहुत काले वादल हैं आपको दिखा दें और ऐसे दिखनी रहे हैं मेरे से दिखा जाएंगे और टाइम हो रहा है 6 बजी का ग्यान भी किदर गई ग्यानी मेरी आसपास में गई पीछे क्या तो अच्छा लग रहा ना मेरा कैमरा ना यहीं आके रुपता है बस पता नहीं क्यों अच्छा लगता है इसलिए तो दोस्तों तो अभी सामके बजरे हैं 6 और यह देखिए बातल बहुत देजमाला आया बहुत काला काला बातल है यह देखिए और जबकि वैदर में मैंने देखा था तो तीन दिन का सुर्देव निकले हुए थे पर फिर भी मौसम गरबढ़ हो किया अब मुझे डर लग रहा है मंडे का बस मंडे को बारिस ना हो बात वाकि आज हो जाए संडे को कल हो जाए तो ठीक है अच्छा रहा न भीयू और मुझे सबसे ज़्यादा इधर सूट करने का मन होता है बा इसकी मैंने चोटी बनाए थी इसने रवर निकालके फ्यांक दिया क्या रवर कहा है रवर कहा है तो फलाल हवाना बहुत ठंडी ठंडी चल रही है के- दोस्तों आभी सामके बजरे हैं साढ़े साथ साथ सूर हो गाल जाइश बना के रख दिया और खाने में मैंने बनाऊ है आलू प्राई कि धीरी हैं बनाटे बनाए क्योंकि मुझे रोटी पसंद है इनको प्राटे और दही ये लेके आ रहे होंगे फिर मैं बनाओंकि बूंदी का रायता क्योंकि आलू फ्राई करो तो रायता अच्छा लगता उसके साथ और तो मैं वीडियो को यहीं एंड करती हूं और हां कल आपको पैकिं करना साथ में सस्काइब कमेंट करना मत बूलना और बेल आइकन दबाना भी तो मिलते हैं हम नाइस्ट वीडियो तब तक के लिए फ्रेंड बाई